नमस्कार दोस्तों सुहागिन महिला की सबसे बड़ी निशानी है सोला श्रिंगार और इसमें से एक है चूडी चूडियों की बिना किसी भी महिला का सोला श्रिंगार पूरा नहीं होता हिंदु धर में चूडियां पहनना सुहागिन महिला के लिए बहुत ही अनिवारे माना क इसका धार्मिक महत्व तो है ही साथ ही वास्तु शास्त्र में चूडिया पहनने के कई लाब बताएगा है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे चूडिया पहनने का कारण और इसके फायते तो आईए जानते हैं धार्मिक मानता के अनुसार महिलाएं अपने पती की लंबे उम्र के लिए चूडिया पहनती है इसलिए चूडिया सुहाग का प्रतीक मानी जाती है खनकती चूडियां महिलाओं की खूपसूरती को तो बढ़ाती ही है इसके साथी चूडियां पहनने से महिलाओं का स्वास्ते भी अच्छा रहता है माना जाता है कि काच की चूडियों की खनक से बातावरण में मौजूद नकरात्मक उर्जान नश्ट होती है और सकरात्मक उर्जा का संचार होता है शास्तरों के अनुसार चूडियां सुहाग का प्रतीक मानी गई है हिंदु धर में पती को सुहाग कहा किया है इसलिए पती की मौत की बाद महिला की चूडियां तोड़ी जाती है बतादे कि धार में ग्रंथों में लाल और हरी रंग की चूडियों को पहनना शगूर माना जाता है क्योंकि लाल रंग प्रेम का रंग माना जाता है और ये महिलाओं को आदी शक्ति से भी जोड़ता है तो लाल रंग की चूडियां हमारे वैवाहिक जीवन पर शुब असर डालती है और प्रेम संबंदों को मधूर बनाती है इसी तरह हरा रंग प्रकरती का रंग माना जाता है जिस तरह प्रकरती हमारे जीवन में खुशाली लाती है उसी तरह हरा रंग वैवाहिक जीवन में ख पूत होती है एक अन्य मानिता के अनुसार महिलाई जब घर में काम करती है तो चूडियों की आवास से घर की नकरात्मक उर्जा बे असर हो जाती है और चार और सकरात्मकता का संचार होता है विज्ञानिक दृष्टी से देखे तो कलाय की नीचे से लेकर 6 इंच तक में जो एक्यूपेंचर पॉइंट्स होते हैं इन्हें समान दबाव से दबाई जाने पर शरीर स्वास और उर्जवान बना रहता है चूडि हात में घर्शन करती है इससे हातों का रक्त संचार बढ़ता है विज्ञान के अनुसार यही घर्शन उर्जा बनाए रखता है और ठकान को मिटाने में सहायक होता है हातों में चूड़ी पहनना सांस संबंदी रोगों और दिल की बिमारे को काफी हद तक घटाता है चूड़ी पहनने से मानसिक संतुलन बना रहता है वह विज्ञान का माना है कि काज की चूड़ियों की ध्वनी से वातवरण में उपस्तित नकर सकरात्मक उर्जान नश्ठ होती है और सकरात्मक उर्जा का संचार होता है कुण्ड़ी टीवी डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइक अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद